यूपी मुहरम गाइड लाइन मुहरम पर ना ताजिया ना जुलूस योगी सरकार की गाइड लाइन अस्सलामों अलेकुम भाईयों दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे मुहरम और ताजिया 2021 के बारे में इसको लेकर आज की बड़ी ख़बर ब्रेकिंग नूज आ रही है मुहरम ताजिया को लेकर योगी सरकार ने नई गाइड लाइन्स जारी की है आपको बता दें कि क्या क्या करना होगा मुहर्म और ताजिया का के बारे में और कौन कौन से नियमों का पालन करना होगा जुलूस में कितने लोग शामिल हो सकते हैं और मुहर्म और ताजिया दफन करने के लिए कितने लोग शामिल क्या इस बार जुलूस गाव में निकलेगा या नहीं तो वीडियो को बगेर एस्केप करें पूरे देखें आप हमारे चैनल पर नए है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें यही हमारा मेहनत का फल होता है यूपी में मुहरम पर नहीं निकलेगा जुलूस योगी सरकार की गाइडलाइन पड़े लखनव उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से मुहरम के लिए प्रदेश के डी जीपी मुकुल गोयल ने गाइडलाइन जारी करती है इस गाइडलाइन के अनुसार दे 19th of August को प्रशासन ने किसी भी तरीके का जुलूस निकालने पर पाबंदी लगाई है इसके साथ ही सरकार ने धर्म गुरूं से समवाद करके दिशा निरदेशों का भी ध्यान रखने को कहा गया है